ग्राम समस्या के हर पहलू को उजागर करने निकली एवीपियस न्यूज की टीम गाउं मकरंदपूर पहुंची जिला मुरादाबाद ब्लॉक बिलारी का यह गाउं लगबग बाइस सो की आबादी वाला है वर्तमान में इस गाउं की प्रधान रीना देवी हैं ग्राम मकरंदपूर में पानी की निकासी से लेकर पंचायद भवन जैसी बड़ी समस्याएं हैं साथ ही खड़ंजे की सड़क वा बेहतर सफाई विरस्था ना होने से ग्राम वास्यों को परिशानिया भी दिखाई दी गाउं में जीवन स्तर औसत है जिसमें अधिकतर लोग क्रशी से जीवन यापन करते हैं गाउं में कुछ पक्की सड़के हैं तो कुछ तूटी वा खड़ंजेड वाली सड़क भी हैं गाउं में कई खंबो पर मरकरी लाइट लगी है तो पूरे गाउं में बिजली समयनुसार आ जाती है। गाउं के प्राइमरी विद्याले में 140 के करीब शाथ से चात्राएं हैं तो राशन गल्ला प्राप्त करने वाले 200 लोग हैं। गाउं निवासी बताते हैं कि निर्मार कारे हो रहा है पर धीरे धीरे कारे तेजी पगड़ लेगा। वहीं प्रधान प्रती निधी ने बताया कि गाउं में 14 में वित्त की कम किस्ट आई है। वहीं दस सोलर लाइट वह प्रधान मंत्री आवास वह 440 बनवा दिये गए हैं। और पैसा पूरा आने के बाद खरंजों को सीसी टाइल्स में तब्दील कर दिया जाएगा। हुआ है ईसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। कौन आपके प्रtles Monthly कोई नहीं है। नाम प्रधान एं जी का नाम है दिना कुमारी जी और जो Was कि ऐन ओप्री Shapeniny में कोई ुमार्जी बैसे इनमें कोई प्राउब्लम नहीं है। कोई दिक्कत नहीं आ रही है कि नहीं मतलब सभी समाच से मिलके काम कर रहें है कुछ आप दिकास कार रहे हैं तेजी से चल ला है मार पैसे ही दिक्कत पढ़ रही है थोड़ी च्वादिमृत की किस्ति भी याद ही आ रही है फिर भी मैंने अपने कारगाल में दो साल के अंदर दस सूरह लाइट लगवाद दी है और 58 बिजली से चलने माई लाइट है और तीन नल रिवोर करा दे हैं सरकाई एंट पंप पा 44 हो चलने पूर्ण हो चुगे हैं और बागी पर काम चलना है